हेलो फ्रेंड्स, ओक्टेट लाइव स्कूल मां आपनों स्वागत छे, छेला बे लेक्चर आप बदाए निहाड़े आसे, जोह आसे, ये बन्दे मां आपने विकलितना उपियोगों ना बे उपियोग सीक्या, पहला लेक्चर नी अंदर कोईपन क्वांटिटी नो बदलाव आपने वदतु अने गटतु विदेह सीख्या, आजना लेक्चर मां विकलितना उपियोगों नी अंदर आपने त्री जो विकलितना उपियोग, एटले के स्पर्षक अने अभिलम सीखवानों छे, विकलितनी मदत्ती कोईपन वक्रानों स्पर्षक अने अभिलम केविरीते मेलवी शकाए ते आजे आपणे जोवानू छे स्पर्षक अने अभिलम तोरण अग्यार नी अंदर आपणे रेखावो चेप्टर मां शिख्या आता पनन्तु त्यां विकलीत नो उप्योग नो तो केरो तो विकलीत नी मदत्ती स्पर्षक अने अभिलम कई रिते मड़ी शके ते जोई है तो सवती पेला स्पर्षक अने अभिलम तो y बराबर fx अपने कोई वक्रा आपेलो होई अने x0 y0 ये वक्रा पर नू बिंदू छे तो y बराबर fx ने x0 y0 बिंदू आगर ये स्पर्षक नो ढाल छे ते dy by dx ये बिंदू पांसे ये लेके f डैस x x0 थी बताव शकाए सामान्य रीते जोई है तो कोई पन्वक्रा होई y बराबर fx तेनू आपणे ढाल मेल वो होई तो ये ढाल ने आपणे dy by dx कहिए छी है आजे dy by dx छे ये स्पर्षक नो ढाल के वासे अने पर्टिकुलर कोई बिंदू आपेलो होई तो ये बिंदू जारे ये लेए छी है तो ये बिंदू पांसे नू ये आपने ढाल मली शेके तो ये ज प्रमाने जों एफडेस एक्स नी जगे एजरे एक्स जीरो मुखी हुँ तो यह आपने शूँ आपई देशे स्पर्षक नो ढ़ाड आपसे अवे दोरन अग्यार नी अंदर आपने खबर छे के आपनी पासे ढाल बिंदू समीकरण हातू ढाल बिंदू समीकरण कही होतू y-y1 is equal to m x-x1 जो बिंदू x1-y1 वाथी पसार सती अने m ढ़ाड वाली रेखानू समीकरण तो आ समीकरण नी मदत थी आपणे मिलो ता आता यह जवस्तु यहा करवानी चा आपणी पासे ढाल छे अने बिंदू पन छे x0 y0 तो आपने ना उप्योग थी आपणे ढाल बिंदू आगलना स्पर्शक नों समीकरण y-y0 is equal to m अतले के यह आपणों ढाल f-x0 x-x1 तो यह स्वरूप माझे तो ज्यारेपान स्पर्शक नों समीकरण आपने पुद्से सवथी पेल आपणे शू करीशू वक्रानों ढाल मिलवी लेशू यह बिंदू मुक्वी परशक नों ढाल मुली पिंदू आपने पुद्से समीकरण मिलवी शकेए त्यार बाद छे अभिलंब, अभिलंब कोने कई शगाए तो जे स्पर्षक ने लंब रेखा होई तेने अभिलंब कईया ची है तो स्वाभविक छे कि जे स्पर्षक नो ढाल असे तेना थी अभिलंब ढाल के वो होई तो कि व्यस्त नो विरो थी अभिलंब ढाल हमेशा स्पर्षक ना व्यस्त नो विरो दिया असे तो मारी पासे स्पर्षक नों ढाल छे f dash of x0 तो तेना व्यस्ता करीद ये तो 1 अपन f dash x0 अने विरोधी एटले माइनस तो मने अभिलम नों ढाल मली जासे बिंदू तो आपड़ू x0 y0 च्छे तो आना पर तिम्हों अभिलम नूं समीकरण पन मेलवी चाकू तो ते बनी जासे y-y0 is equal to m m अटले आईया छे minus 1 अपन f dash x0 अने x-x0 कोई गोखवानी जरूर नती बद्दूज 11 नूजे समीकरण छे तेना उपर्थी आवे चे मात्रा एककत समीकरण छे y-y1 is equal to m काउंस मा x-x1 आख्खा विभागनी अंदर main प्रक्रिया छे ढाल मेलवानी बिन्दू तमने आपे लूँँजे त्यार बाद अमुक कंडिशन आपे छे जिमके जो वक्र y बराबर fx नो x-x नी धन्दीशा साथे नो खुनो ठीटा होई तो ढाल ने आपड़े m बराबर 10 ठीटा दी पन दर्शा होता आता तो आपड़ो जे ढाल छे ये बराबर 10 ठीटा पन आपड़े लखी शक्या चीए हवे जो आढ़ ये 0 होई आपड़ा स्पर्शक नो ढाल सुन्य होई येनो मतलब शुन धाए कि आपड़ो जे स्पर्शक छे ये x-x ने समान्तर हशे अथ्वा तो x-x नी साथे समपाती हसे आप परिस्तिती मा आपड़ो ढाल शू बनी जासे, सुन्या बनी जासे तो जो ढाल सुन्या होए, तो स्परशक नू समी करण सुन्या तो आपड़ी पासे चे y-y1, अत्यारे y-y0, m, x-x0 दाल सुन्या, येनों मतलब क्ये, जमडि बाजो नि, बती परिस्तिती सुन्या तो y-y0 बराबर 0, येनों मतलब शूचियों कर ağग weighs 0 तो ये आपड़ने स्परशक मलएचे, क्यारे? जो दाल सुन्या होए, तो स्परशक नू समी करण y बराबर y0 जोश परशक्नु समिकरण y बराबर y0 होए तो ये परिस्थिता माँ अभिलम नु समिकरण सुझाए तो आने लंब रेखा यह जब ROB het x0 माँ थी पसार ते असे तो जारे डाल 6 ये ज़ो x 15 ने समा अंतर होए तो डाब सुझयँ थाए yx ने समांतर एड़ले कि यहां आपड़े 10 theta बराबर 0 degree लिदू तो 10 0 0 ढाल नू मुल्य 0 थेए उपन 10 pi by 2 9 degree लिए तो 10 pi by 2 आव वियाख्या इत्त थसे यहनों मतलब सुन दियो कि ढाल वियाख्या इतना थी तो जो ढाल वियाख्या इतना होए 10 theta infinite होए ढाल वियाख्या इतना होए यह समये आपड़ो जे स्परशक छे यह yx ने समांतर होए अथवा तो yx साथे समपाती होए अने yx ने समांतर हो रेखानू समी करण x बराबर अचल तो यह समये x बराबर x0 यह अपड़ा स्परशक नू समी करण था से आने अभी लंब आपडो जे छे ये स्परशक ने लंब से तो x बराबर x0 ने लंब रेखा एटले के y बराबर चल तो ये समय अभी लंब नू समी करण थसे y बराबर y0 तो बहुँच सरल रीते आपड़े आभी रीते याद राखी चक्गिये छी तो सवती पेलो जाखलो आपणने आपेलो छे एक वक्रा छे ये वक्रा ने x बराबर 4 आगलना स्परशक नो डाढ़ आपड़े मेलावानों छे तो y बराबर वक्रा लखी देए 3x raised to 4 minus 4x तो माटे dy by dx बराबर 4 तेरी बार x cube minus 4 तो अठाल मली गयो आपड़े x बराबर 4 आगलना स्परशक नो डाढ़ जोई ये छे तो dy by dx x बराबर 4 तो सुफ ही जैसे 12 4 नो गहन माइनस 4 बराबर 768 माइनस 4 764 तो आपेलो जे वक्रा छे तेनो x बराबर 4 आगलनो डाढ़ 700 ने 64 मले छे त्यार बाद बीजू x बराबर थीटा मा प्रचल छे y बराबर थीटा नो प्रचल छे अने वक्राने पाई बाई बाई टू आगलना अभीलंब नो डाल मिलावानो छे तो सवती पेला आपड़े जहरे पन अभीलंब पूछे स्पर्शक नो डाल से उती पेला मिलवीशू त्यार बाद आपनने अभीलंब नो डाल मल से तो x बराबर 1 माइनस a sin थीटा माटे dx बाई d थीटा बराबर चलो 1 नो 0 माइनस a sin नो कोस थीटा बराबर माइनस a कोस थीटा वाई लहिये हैं b कोस क्वेर थीटा माटे dy बाई थीटा b cos square theta 2 cos theta cos theta minus sin theta तो ये था गए minus 2 b sin theta cos theta तो माटे dy by dx बराबर dy by d theta छेद माँ dx by d theta तो बराबर minus 2 b sin theta cos theta छेद माँ minus a cos theta तो बन्ने माँथी cos theta cos theta दूर थेशे minus ने minus दूर थेईजे तो फाइनली आभी गएओ 2 b by a sin theta परन्तु आतो कौमन छे आपडे theta बराबर πाई बाई टू पासे चोईएशे तो dy by dx theta बराबर πाई बाई टू बराबर 2 b by a sin pi by 2 अने sin pi by 2 आपडे जानिये चेएखे 1 थाशे तो आथा एक यह 2 b by a आशू मले चेएखे आपणने स्पर्षक नो ढाल मले चेए तो माटे पर्षक नो ढाल बराबर 2 b by a माटे अभी लंब नो ढाल बराबर माईनस यह बाई टू बी व्यस्त नो वीरो दे आपणे मेलवी शक्या छीए वक्र वाई बराबर 1 अपन एकस माईनस वन ने माईनस वन ढाल वाला तमाम स्पर्षक ना समी करन छो तो आई आपणने ढालनू मुल्य आपी दीदू छे जुओ आपणों ढाल केटलो छे तो के माईनस वन छे तो आपणे डीवाई बाई डीएकस जे छे तेनू मुल्य आपणे माईनस वन मुकी शो तो वाई बराबर 1 अपन एकस माईनस वन तो डीवाई बाई डीएकस बराबर तो 1 अपन एकस नू माईनस 1 अपन x square थाई छे नो square तो dy by dx आपने ठाल आपे लो छे minus 1 तो माटे minus 1 बराबर minus 1 अपन x minus 1 नो square तो सामेनी बाजू ले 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 ये बन्ने माथी minus minus दूर थाई जासे तो x minus 1 नो square बराबर 1 तो वर्ग मुल्ले इश्यू तो x minus 1 बराबर plus or minus 1 माटे x बराबर सामे जासे तो 1 plus or minus 1 माटे x बराबर चारे plus ले ये त्यारे 2 मल से औने minus ले ये त्यारे 0 मल से तो x ना आपने 2 मुल्या मले शे आई x ना मुल्या पर थी आपने y नो मुल्या मली शक्ये तो जो x बराबर 0 तो y बराबर चलो x बराबर 0 मुखे शुँ तो x बराबर 0 मुखे 1 अपन माइनस 1 माटे माटे बिन्दुना याम शु बनी जाए 0 माइनस 1 बिन्दुना याम मली गया अपने डाल पन मली गयो छे तो स्पर्शक्नों समीकरण लखी शग्ये तो माटे स्पर्शक्नों समीकरण y-y1 यह लेके-1 is equal to m तो उसमा x-x1 तो y-1 is equal to यह माइनस x थासे माटे आने सामेल लई जहिए तो x-y-1 बराबर 0 तो आप एल्लू समीकरण आपनने स्पर्शक्नों मलेशे त्यार बात बीजी कंडिशन लईए के चुह x बराबर 2 तो y बराबर चलो 2 मुखी हावे आपने तो 2 उच्छा एक एक मलसे तो y नो मुल्य प्लस वन मलसे तो माटे बींदू ना यहां चलो x बराबर 2 त्यार य बराबर 1 माटे पर्शक्नों समीकरण तो y माइनस y1 is equal to m x माइनस x1 तो y माइनस 1 बराबर माइनस x माइनस माइनस प्लस 2 बनने ने डाभी बाजू लई आविये तो x प्लस y माइनस 3 बराबर 0 तो आ मली गईव आपणने स्पर्शकनों बीजू समीकरण तो आरी ते आपडे बनने समीकरण मिलवी शक्या छिया भक्र x स्क्वेर पन 9 प्लस y स्क्वेर पन 16 इकल टू 1 ना जे बिंदू आगणना स्पर्शको x अक्स ने समांतर होई आने y x ने समांतर होई तेवा बिंदू ओ शोधुआना छे तो आगण आपडे कंडीचानों जोई ती कि x x ने समांतर होई त्यारे 0 लई शकाए आने y x ने समांतर होई त्यारे 0 लई शकाए परन्तु सवधी पेलला तो आपडे वक्र उपरती ढाल मिला वोपरसे तो x स्क्वेर अपन 9 प्लस y स्क्वेर अपन 16 इक्वेल टू 1 तो विकलन लई है तो x स्क्वेर नो 2x अपन 9 प्लस 2y बाइबाइब 16 डिवाइब डिएग्स बराबर 0 माटे 2y बाइब 16 डिवाइब डिएग्स बराबर सुन लखी शकाए आसामे जैसे तो माइनस 2x बाइब 9 आप जोई शको चो बन्ने माथी 2,2 अपने कट करी शक्ये छिए तो माटे dy बाइब डिएग्स बराबर सामे जैसे तो 16x ना छेद माइब 9y पन केवा माइनस तो आपने सु मलेशे ढाल मलेशे हवे जो स्परशक x अक्स ने समानतर होए तो स्परशक x अक्स ने समानतर होए ये समय ढाल दू मलेशे होए 0 अवे ढाल 0 क्या रहे थाए तो ये लखी शकाए जो स्परशक x अक्स ने समानतर होए तो डाल बराबर 0 माटे डाल क्या रहे 0 थाए तो कि अंच 0 थाए अंच 0 छे 16 x तो माटे 16 x बराबर 0 माटे फाइनली x बराबर तमने सू मुले 0 मुले अवे आ x बराबर 0 अपड़े क्या मुकीशू वक्रनी अंदर मुकीशू तो x बराबर 0 लेता 0 प्लस y स्क्वेर अपन 16 उक्वल तो 1 माटे y स्क्वेर इक्वल तो 16 माटे y बराबर प्लस और मैनस 4 माटे बिंदू नायाम बराबर x 0 अने y प्लस और मैनस 4 कई पर इस्तिती मा ज्यारे आपड़ो स्पर्शक x अक्षने समानतर होई त्यारे त्यार बाद स्पर्शक y अक्षने समानतर होई जो स्पर्शक y अक्षने समानतर होई तो हवेश परशक yx ग्यारे थाए तो कि जो छेद 0 थाए तो ढार अभ्याक्याइथ थाए चेद मासूंचे 9y तो माटे 9y बराबर 0 तो यहनों मतलब के y बराबर 0 तो y बराबर 0 लईए तो माटे x square upon 9 plus 0 बराबर 1 माटे x square बराबर 9 माटे x बराबर plus और minus 3 तो माटे बिंदुना याम बराबर plus 0 माइनस 3 अने 0 तो आपने मलाचे क्या रे तो के स्परशक जो y x ने समांतर होई ते समाई है वक्र y बराबर 4 x cube minus 2 x raise to 5 ना उगम बिंदु माथी पसार थता स्पर्शक ना स्पर्श बिंदु ओशो थो तो सवथी पेल्ला वक्रना स्पर्शक नो ढाल मेड़ विले इश्यू हवे स्पर्शक जे छे ते उगम बिंदु माथी पसार थाई छे देते वो अपने आपेल हो श्या 10 x नी चारकाद dy by dx x1 y1 बराबर 12 x1 नो स्क्वेर माइनस 10 x1 नी चारकाद आरी ते आपड़े लखी शेके छिए तेमाज बिंदु x1 y1 वक्रा पर छे माटे वक्राउन समीकरण जेशे तेने आपड़े लखी शेकाए y1 बराबर 4 x1 नो क्यूब माइनस 2 x1 नी 5 गाज आप्रमाणे आपड़े लखी शक्या छिए तो आ वक्रापर नो बिंदु थाई गयो आपड़ी पासे स्पर्षक नो ढाल मली गयो छे स्पर्षक नो बिंदु स्पर्ष बिंदु छे तो आपड़े स्पर्षक नो समीकरण लखी शक्या छिए माटे परशक नूं समी कराण तो माटे y-y1 equal to m धाल कई हो छे तो आपड़ी पासे छे 12 x1 square minus 10 x-x1 y-y1 is equal to m x-x1 तो आसु बनी गयू स्परशक नूं समी कराण बनी गयू आपणने आपेलू छे के स्परशक उगम बिंदू माथी उपसार थाई छे तो जो स्परशक उगम बिंदू माथी पसार थाई तो सुन लखाई xy बराबर सुध ही गयू 00 तो माटे xy नी जगे 00 मुकी दही है तो माइनस y1 बराबर 12 x1 नो स्क्वेर माइनस 10 x1 नी चार गाद माइनस x1 बन्ने बाजू थी माइनस ने दूर करी दही है तो y1 बराबर x1 नो गुणा कार थाई तो 12 x1 नो क्यूग माइनस 10 x1 नी 5 गाद हवे थोड़ू आगळवधिये तो आपनी पासे y1 माnए समीकरणँ छे आ समीकरणदने नंबर वन आपीए आन्ने y1 मां बीजू समीकरणद आ समीकरणदने नंबर 2 आपीए तो बन्ने समीकरणदने जो सरखाविये तो समी करण एक अन्य बेने सर्खावदा माटे 4x1 क्यूब माइनस 2x1 नी 5 इक्वेल टू 12x1 क्यूब माइनस 10x1 नी 5 चलो आप 4 ने आप आजू लई आविए माइनस थासे 12-4 यह थासे 8x1 क्यूब माइनस आप 2 ने अभी जमनी बाजू लई आविए तो प्लस थासे तो यह पन थासे माइनस 8x1 नी 5 बराबर 0 तो 8x1 क्यूब कॉमन लई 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 यह आपड़े तो 1-x1 square बराबर 0 माटे x1 बराबर 0 x1 बराबर 1 अने x1 बराबर माइनस 1 त्रण मुल्य आपनने मले छे आ x1 ना मुल्य आपड़े स्पर्ष बिंदूओ मेड़ावाना छे तो x1 नू मुल्य जो आयामू की देए समीकरण एक मा तो आपड़े y1 नी किम्मत पण मलती जे तो आपड़ी पासे y1 बराबर 4 x1 क्यूब माइनस 2 x1 नी 5 छे y1 बराबर 4 x1 क्यूब माइनस 2 x1 नी 5 छे आपणने 3 x1 मेड़ा 0 अने – 1 तो लखाए जो x1 बराबर 0 तो y1 बराबर चलो x1 0 अने 0 तो y1 पन 0 थेयू x1 बराबर – 1 तो y1 बराबर, चलो किम्मत मुख्या 4 minus 1 नो cube minus 2 into minus 1 नी 5 गात तो 4 into minus 1 अटले minus minus 2 into minus 1 अटले plus तो ये था से minus 2 आने जो x1 बराबर 1 तो y1 बराबर 4 into 1 cube minus 2 into 1 raise to 5 तो 4 minus 2 equal to 2 तो माटे मागेल बिंदू ओनायां बराबर, 0, 0, minus 1, minus 2 अने plus 1 अने plus 2 त्रोन बिंदू ओनायां आपने मली शक्याँचे वक्र e y square बराबर x cube एक बिजो वक्र आपेलो छे तो आँ वक्र ना बिंदू आगणना अभिलमनू समीकरण मेलवानू छे अटले के आपनने वक्र परनू बिंदू पन आपी दीदू छे अभिलमनू समीकरण जोतू ओई तो सवथी पेलला आपड़े शू मेलवी शू स्परशक नो ढाल मेलवी शू अटिदू आपर थी अभिलमनो ढाल आपनने मली शक्याँ तो a y square बराबर x cube विकलन करिये 2 a y dy by dx बराबर 3 x square माटे dy by dx बराबर 3 x square ना छेद माट 2 a y माटे dy by dx बराबर अब बिन्दू ना याम मुकी देए 3 x नी जग्याए am square नो square छेद माट 2 a y नी जग्याए am cube तो ये थसे 3 a square m raise to 4 छेद माट 2 a square m cube तो a square a square cut थाई गया थाई गया 3 m by 2 dy by dx तो माटे स्पर्शक नो ढाळ बराबर 3 m by 2 तो स्पर्शक ना ढाल पर थी आपने अभीलंब नो ढाल लखी शक्ये तो माटे अभीलंब नो ढाल बराबर व्यस्तनों विरोधी येदले माइनस 2 by 3 m तो माटे अभीलंब नो समी कराण तो y माइनस y1 अदलेके am3 is equal to m काउस माइ x माइनस x1 अदलेके am2 तो माटे चलो क्रोस गुना कर करिए तो थ्री एम वाइ माइनस अधिया गुना कर करिशू तो 3 am रेश टू 4 था ही जैसे बराबर माइनस टू नो गुना कर करिए तो माइनस 2 x माइनस माइनस प्लस 2 am स्क्वेर थास है बद्दा पदने जमा डाबी बाजू लई आ भी है तो 2 x प्लस 3 am y माइनस 3 am रेश टू 4 माइनस 2 am स्क्वेर बराबर 0 तो अचलो पद माथी कॉमन लई है 2 x प्लस 3 am y माइनस याथी am स्क्वेर कॉमन लई लई है तो सुवदे तमारी पासे 3m स्क्वेर माइनस 2 बराबर 0 तो आपने मले चे अभी लंबनू समी कराण कि आपेला बिंदू माँ थी पसार थता अभी लंबनू समी कराण जो 8 के स्क्वेर बराबर 1 होए एक अगत्यनी कंडिशन आदाखला माटे आपेली छे दाखलो खास दियाना पी अनेरा सामबल जो खुब अगत्यनों दाखलो छे तो वक्र y2 बराबर x तथा xy बराबर के लंब छे दी छे आपने आशब्द जानी तो छे लंब छे दी कोने केवाई बे वक्र लंब छे दी क्या रहे होए बन्ने वक्रना पर्षक नों गुणाकार जो माइनस वन होए तो बन्ने वक्रा केवा बनेचे लंब छे दी बनेचे तो यहां आपणे साबीत एवु करवु पड़ छे के बन्ने वक्रना धाल मेळविये अन्य आड़े धालनों गुणाकार आवे छे तेसु बनेचे माइनस वन बनेचे तेवु आपणे दर्शावानू छ तो सवथी पेल्ला तो बिंदू मेळवी लेए आपणे तो यहां xy बराबर के छे तो अनि अंदर x बराबर y स्क्वेर मुखी देए x बराबर y स्क्वेर लेता तो x नी जग्या है जो y स्क्वेर मुखी है इन्टू y बराबर k तो माटे y3 बराबर k तो फाइनली y बराबर सुथ है y k रेश्टू 1 3rd तो आ y बराबर k रेश्टू 1 3rd जेशे तो यहां मुखी देए y बराबर k रेश्टू 1 3rd y स्क्वेर बराबर x मां लेता श्या माटे आपणे आगू करिये छी है छेद बिंदू मेड़वा माटे तो स्क्वेर छे तो y रेश्टू 2 3rd बराबर x तो माटे छेद बिंदू नायाम बराबर xy y रेश्टू y नी जग्याई आपणे के वलेवानों छे आपणे के रेश्टू 2 3rd थाई जसे के रेश्टू 2 3rd आने y नू थसे के रेश्टू 1 3rd आपणे छेद बिंदू नायाम मली गया हवे आपणे बंदेना डाल मेला लिया पेल्लू छे y square बराबर x तो माटे 2y dy by dx बराबर 1 माटे dy by dx बराबर 1 upon 2y बराबर 1 upon 2 y नी जग्याई एस हूं आउसे के रेश्टू 1 3rd तो आजे छे यहने आपणे m1 कई देए तो m1 बराबर 1 upon 2 k raise to 1 3rd अवे बीजू जे समी कराण छे तियां थी आपणे ढाल लिये xy बराबर k तो माटे y बराबर k by x माटे dy by dx बराबर 1 upon x नी जो थासे माइनस वन अपन X स्क्वेर अटले यह सासे माइनस K बाई X स्क्वेर बराबर माइनस K ना छेद माँ X स्क्वेर करवानों छे अटले अहीं थाई जैसे 4 by 3 K रेज़ टू 4 by 3 माटे M2 बराबर माइनस K अपन K रेज़ टू 4 by 3 बराबर माइनस 1 अपन K रेज़ टू आपन ने नीचे लाविया 4 by 3 माइनस 1 अटले 1 by 3 तो फाइनली आपनने M1 अने M2 नी किम्मत मले चे अवेला किश्या काई कि आपेल बनने वक्र लंब छेदी होई तो M1 इन्टू M2 माइनस 1 थाई तो आपड़े M1 इन्टू M2 लहिए M1 आपड़ी पासे छे 1 अपन 2 K रेस्टू 1 थर्ड इन्टू माइनस 1 अपन K रेस्टू 1 थर्ड इक्वल टू माइनस 1 अपन 2 K रेस्टू 2 थर्ड अवे आपनने आपेलू छे 8 K स्क्वेर इक्वल टू 1 तो एना पर्थी 2 इन्टू K रेस्टू 2 थर्ड तेनू मुल्य पाण वन अथ थाशे तो एननू मतलब के आ थाई गयू माइनस 1 तो M1 इन्टू M2 ए आपननने मले छे माइनस 1 तो माटे लखी छे काई आपेल बनने वक्र लंब छे दी छे तो आरी ते तमें साबीत करी छेको छो क्यार बदाई पूछे वक्र y बराबर अंडर रूट ओफ 3x माइनस 2 ना रेखा 4x माइनस 2y प्लस 5 बराबर 0 ने समान्तर स्पर्षक ना समीकरण मेल ओ एटले के आपना जे स्पर्षक ओछे वक्रना तिया रेखाने समान्तर छे तो जो स्पर्षक रेखाने समान्तर होई येनों मतलब के बंदेना ढाल के वा थसे समान्तर से तो डाल रेखाना समी करानू पर थी आपने मली शके तो सवुथी पेला आपने रेखाना समी करानू पर थी ढाल मेल भी लेए तो आपने रेखा आपेली छे 4x-2y प्लस 5 तो 4x-2y प्लस 5 बराबर 0 नो डाल m बराबर आपने पासे समी करान छे ax प्लस by प्लस c बराबर 0 नो डाल सुँवए माइनस a by b तो यहाँ माइनस 4 ना छेदमा माइनस 2 अटले यह आपने मली जसे प्लस 2 यहनो मतलब यह वो था यो के स्परशक उपर थी जारे आपने dy by dx मेल वीशुँ ढाल यह पने केटलो आसे तो के प्लस 2 आसे तो माटे अवेस परशक लाई शकाए y बराबर रूट 3x माइनस 2 तो माटे dy by dx रूट नूँ वीकलान 1 अपन 2 रूट 3x माइनस 2 इंटू 3x माइनस 2 नूँ वीकलान था से 3 तो माटे ठालनी जग्याए बे मुखी दहिए तो सामे थासे 3 अपन 2 रूट 3x माइनस 2 तो माटे गुणा कर करिये तो 4 अंडर रूट 3x माइनस 2 बराबर 3 हवे आ समी करणनू साधुरूप अपनू छे तो साथी पेलाग 4 नीचे ज़से एटले 3 बाई 4 थासे पची बनने बाजू अपने स्क्वेयर लई ये छी है एटले यहाँ थासे 3x माइनस 2 बराबर 3 नूबर 9 ना छेद मा 16 अने त्यार बाद 2 सामेनी बाजू ज़से लसा लईशू अने लसा लिधा पची 3 ने नीचे मोख लिए तो फाइनली x नू मुल्य आपणने मले छे x बराबर 41 ना छेद मा 48 तो आपने जे बिंदू छे आपणे इस परशक ना समीकरण मेडवाना छे तो आपने पसे बिंदू हो जो बिंदू नो x याम आपने मली गयो आ x यामने फरी पाचो अपड़े समीकरण मा मुखी देशू तो आपने y याम मली जेसे तो x बराबर 41 ना छेद मा 48 y बराबर रूट 3x माइनस 2 मा मुखता तो माटे y बराबर रूट 3x41 ना छेद मा 48 माइनस 2 तो आनू साधुरू पापता आपने y नू मुल्य मले छे 3x4 माटे बिंदू ना याम बराबर x याम छे 41 ना छेद मा 48 अने y याम छे 3x4 तो आपने बिंदू मली गयू छे स्पर्षक नू ढाल पन आपने खबर छे तो माटे स्पर्षक नू समी करण y माइनस y1 एटले के 3x4 एकोल टू एम ढाल छे 2 आप उसमा x माइनस x1 तो माटे y माइनस 3x4 एकोल टू 2x माइनस याथा से 41 ना छेद मा 24 दू अड़ तालीस याथ 24 बनी जासे बनने पदने सामे लई चाहिए तो 2x याथा से माइनस y माइनस 41 ना छेद मा 24 आथा से प्लस 3 बाइ 4 बराबर 0 तो साधुरू पापता तमने समी करण मल से 48x माइनस 24y माइनस 23 बराबर 0 तो आपनने मल चे आपेली रेखाने समांतर स्परशक नों समी करण त्यार बाद x बराबर ठीटाना स्वरूप मा प्रचल छे y बराबर ठीटाना स्वरूप मा प्रचल छे तो प्रचल समी करण वाला वक्रनों बिंदु आगलनों अभिलम उगम बिंदु थी अचल अंतरे छे तेवू साबीत करवानू छे वक्रना ठीटा बिंदु आगलनों अभिलम ये उगम बिंदु थी अचल अंतरे आवेलो छे तो सवथी पेला तो आपड़े तेनु बिंदु मेड़ावगो पड़से औने अभी लंब मेड़ावगो पड़से तो x बराबर a cos theta प्लस a theta sin theta तो dx by d theta मेड़वीशो आपड़े dx by d theta चलो a cos theta नू थासे minus sin theta प्लस अईया a अईया theta ने sin theta भी एचे तो गुणा करनो नियम लागू पड़से तो कौँस नियांदर पेल्लू अचर बिजानु विकलन cos प्लस बिजू अचर पेलानु विकलन 1 तो minus a sin theta plus a theta cos theta प्लस a sin theta तो आप जोई शको छो क्या बन्ने पद कट थाई जासे तो इंहां थाई छे a theta cos theta तो अपने dx by d theta मले गयू h प्रमाने हावे y लईए तो y बराबर आपणी पासे छे a sin theta minus a theta cos theta तो माटे dy by d theta बराबर a sin नुविकलन cos theta यहां minus a बार राखेशू तो अंदर उनाकार्नो नियम लागू पडशे चलो पेल्लू अचल cos नुविकलन minus sin theta plus cos अचल theta 1 तो यह थाई गयू a cos theta minus minus plus a theta sin theta minus a cos theta तो फरी पाचू a cos theta a cos theta दूर थाशे तो आप बनी गयू a theta sin theta तो आना पर्थी हवे आपड़े ठाल लई शक्किये छिए तो dy by dx बराबर dy by d theta छेद मा dx by d theta तो बराबर dy by d theta आपने मालेचे a theta sin theta अने एना छेद मा dx by d theta मालेचे a theta cos theta तो बराबर a theta a theta बन्ने माथी कट थाई जासे a थासे sin theta ना छेद मा cos theta माटे आजे मेड़ो एसू मेड़ो आपनने स्परशक नो ढाल मेड़ो आपड़े अभीलंबनो ढाल मेड़ावानो छे तो अभीलंबनो ढाल बराबर cos theta ना छेद मा sin theta वियस्त नो 0 थी तो आथाई गयो आपड़े अभीलंबनो ढाल हवे आपने साबीत शू करवानू छे तो आपने यो गिदू छे किये वक्रान उगम्बिंदू आगल्थी अचल अंत्रे आवेलो छे तेवू साबीत करवानू छे तो पेला तो रेखाननू समीकरण आपने मेड़ो उपड छे तो रेखाना समीकरण माटे सवुथी पेला अभीलंबनू समीकरण मेड़ वी लेए तो अभीलंबनू समीकरण y- जे y वन छे ए थिटाना स्वरूपमा a थिटा माइनस a थिटा कोज थिटा a sin थिटा माइनस a थिटा कोज थिटा a sin थिटा माइनस a थिटा कोज थिटा बराबर ठाड आपने मलेलो छे माइनस कोज थिटाना छेद माँ sin थिटा माइनस कोज थिटाना छेद माँ sin थिटा काउंसमा x- x1 लईये छी है आपड़े a cos थिटा प्लस a थिटा sin थिटा a cos थिटा प्लस a थिटा साइन थिटा तो आपने जे समीकरण आई पूछे एक सने y ना प्रचल मा ए आपड़े अभिलमनू समीकरण बनाएऊ अवेशू करवानूँ छे sin theta नो गुणा कर आईया करिए और कोज theta नो गुणा कर सामे करिए तो माटे आईया बन्चे y sin theta minus a sin square theta minus minus plus a theta sin theta cos theta आपर माने बन्चे ये जरीते आईया minus cos theta नो गुणा कर करिए तो ये थासे minus x cos theta minus minus plus थासे 1 square theta minus minus plus थासे a theta sin theta cos theta तो आप जो ही शको छो कि बन्चे बाजू थी a theta sin theta cos theta और पद निकली जासे त्यार बाद आजे बन्चे पर दिशे ते ने डाभी बाजू लई आविये तो आपने मले ये x cos theta plus y sin theta बन्चे माथी minus ये common लई है तो काउस मां cos theta plus sin square theta और ये थासे 0 तो माटे x cos theta plus y sin theta minus a बराबर 0 आशू मले आपने अभीलमनू समी कराण आपने अभीलमनू आपने उगम बिंदू थी लंबंतर बतावानू छे अनिये ये जे लंबंतर छे ये अचल छे ये वो आपने साबीत करवानू छे तो रेखानू 0 0 थी लंबंतर बराबर मानांक मा a x1 plus by1 plus c under root b2 plus b2 आपने लंबंतर नू समी कराण छे तो बराबर x1 अने y1 एटले उगम बिंदू 0 0 आउशे तो कोस थीटा इंटू 0 plus sin थीटा इंटू 0 अचल पत्थासे माइनस a छेद मां अंडर रूट को स्क्वेर थीटा प्लस sin स्क्वेर थीटा आप को स्क्वेर थीटा प्लस sin स्क्वेर थीटा एटले 1 थाई गयू अने उपर आ बन्ने पत्थ 0 थाया एटले आनो स्क्वेर थाई के अभी लंब उगम बिंदू थी अचल अंतरे छे तो आरीते तम्हें साबित करी शको छो तो आहतो बाड़को विकलीत नो त्रीजो उपियो एटले के विकलीत नी मदत्ती स्पर्शक अने अभीलम कई रिते मेडवाई ते आपड़े सीख्या तो आ वीडियो नी अंदर कोई पन डाउट होई तो तम्हें कमेंट सेक्शन मा मोकली शको छो अथ्वा तमारा सेजेश थैंक यू